भगवान राम ने जटायू का अंतिम संस्कार स्वयम किया जटायू के संरक्षण हेतु एहम कदम उठा रही है जिससे जटायू का संरक्षण हो और उनकी प्रजिनन बढ़ सके इसका साथ ही मंत्री ने बताया कि जटायू भगवान श्रीराम के समय से हैं जटायू गंदगी से मुपकराने में एहम योगदान देती है रारबन मंत्री अरूं कुमार सक्षण जिना जी हमारे साथ हैं आपने गोरक पुर्जिले के कैम्टियर गंज तफसील में जटायू संरक्षण केंदर का निरिक्षण किया है क्या कहना चाहेंगे सर जटायू संरक्षण केंदर यहाँ पे बनना बहुत जरूरी था क्योंकि आज हमारे देश के अंदर जटायू इसे गिद्ध कहते हैं उनकी जनसंक्या बहुत कम हुई और जटायू बहुत इंपॉर्टेंट है आप यह समझे भगवान राम ने जटायू का अंतिम संसकार स्वयम किया आप अंदादा लगाईए भगवान राम कितना मरते थ जटायू का और प्रधान मंतरी ने भी प्रियाग राज के अंदर कम्व के मौकवे में हमारे देश की जनता के सफाई कर्मचारियों का संवान किया तो मैं कहाँगा भगवान राम ने जो संवान जटायू का किया उसी उसमें अब आजकल जटायू की संख्या काफी कम हो यहां पर जटायू प्रिजन केंद खोला जा रहा है अभी यहां चार जटायू है यहां पर 25 करने की उमीद है और उसके बाद उनके अंडों की बच्चों की पूरी देख भालो और उनकी संक्या बढ़े क्यों कि अगर संक्या नहीं बढ़ांगे तो यह लुप्त हो जाएंग संक्या नहीं की मैं समचता हूं जल्दी ही बढ़ेंगे जटावी संचा के सवी सानर फोड हैं मैंने बताया अभी लगभग बन रहा है काफी कुछ पून है को थोड़ी सी कमिया है वह भी पूरी हो जाएंगी हमने देख लिया है वह भी पूरी है पार्क है काफी निस पहले और उसको भी ठीक करांगे अच्छा बनाएंगे यहां के लोग उसे टेहल सकें घूम सकें उसका पूरा आनंद उठा सकें अनात्माता की जाए गोरपुर से सचनियादव की रिपोर्ट